हेलो स्टुडेंट नमस्ते मित्रों आपको प्रस्ना दो अ ब और कह होगा कावय पंक्ति पूर्ण किजिए तो ये कावय अभी एक बार शारी में गाऊंगी फिर आप अपने नोट में रिवीजन के दोरान लिखोगे और इस कावय में से आपको कोई भी एक बार पुछा जा स पक्ता है इसलिए हमें सारी कावय लिखनी है और पक्की करनी है तो मैं आपको आज उसके घान के साथ आप भी मेरे साथ गाऊंगे और अपने स्वर को लह लहांगे जिसको संगीत में बहुत इंट्रस है वो भी अच्छी तरह गाएंगे तो आए मित्रों हम चेप्टर टू है सिक्स में उनकी कविता गय है एक जगत एक लोक सबका है एक मान एक जगत एक लोक सबका है एक मान एक चंद्र एक सुर्या एक भुमी आसमान एक तेज एक हवा एक ही पानी जीवन है सुख दुख की एक कहानी एक दिहा एक रग्त एक अस्थी एक प्रा एक जगत एक लोक सबका है एक मान एक जगत एक लोक सबका है एक मान हर सबरे हम रागशुहाने समता और ममता के कीत तराने गर गर में गुझ रहा गर गर में गुझ रहा गर गर में गुझ रहा निस्तिन यहां मदुरगा एक जगत एक लोक सबका है एक मान राष्ट्रों में एक यही कर्म हमारा प्रगतीन यह मान वता दर्म हमारा हिल मिल के लहराएं हिल मिल के लहराएं विस्व सन्ती का निशान एक जगत एक लोक सबका है एक मान एक जगत एक लोग के सब विकाँ है एक मत तो बच्चे हम इस कविता को अच्छी तरह लिखेंगे क्योंकि आपको कावय पंक्ती पोड़ कीजिए प्रस्न दो को में पूचा जाएगा तो अच्छी अक्सर से लिखना है थेंक यू स्कुडान